नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का रीजनिंग के एक और महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। मैं Ravi Tiwari आप सभी सदस्यों का स्वागत करता हूँ। वर्बल रीजनिंग हम लोग काफी पढ़ चुके हैं, थोड़ा सा टेस्ट को चेंज करते हैं, कुछ नॉन वर्बल के टॉपिक्स भी हम लोग साथ लेके चलते हैं। यदि नॉन वर्बल में हम लोग देखें तो दो टॉपिक ऐसे हैं जो यूपी ट्रिपल एस सी की परीक्षाओं के द्वारा लगातार पूछे जाते हैं। यूपी ट्रिपल एस सी की प्रत्येक परीक्षा में यहाँ से प्रश्न रहते हैं। उन दो टॉपिक्स में से Paper cutting&folding और फिगर काउंटिंग, ये दो टॉपिक आप किसी भी पेपर को उठा के देख लिए तो आपसे पूछे गए हैं। अगर हम नॉन वर्बल के पूरे सिलेबस की बात करें, पूरे पाठ्यक्रम की बात करें, तो इतना पाठ्यक्रम आपको पढ़ना है। मतलब Paper cutting&folding तो पढ़ना ही है, फिगर काउंटिंग भी पढ़ना है, उसके अलावा hidden figure, completion of the figure, rotation, division, structure of the figure, figure classification, figure analogy, series, non verbal की, मिरर इमेज और वाटर इमेज। नॉन वर्बल का अगर हम लोग देखें तो बहुत कम ही उपयोग होता है परीक्षाओं में, इन, लेकिन यह दो टॉपिक ऐसे महत्वपूर्ण टॉपिक हैं जो लगभग लगभग सभी परीक्षाओं में आपसे पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे भी यूपी ट्रिपल एस सी इनको लगातार पूछता है। इसके अलावा अगर यूपी ट्रिपल एस सी ने किसी एक टॉपिक को टच किया है तो वो टॉपिक आपका ये वाला है। इस टॉपिक से भी यूपी ट्रिपल एस सी ने थोड़े बहुत सवाल पूछे हैं। तो अगर हम यूपी ट्रिपल एस सी के लिए देखें तो ये तीन टॉपिक हमें नॉन वर्बल में जरूर तैयार करना है। इसके अलावा वाटर इमेज टाइम और मिरर इमेज टाइम से भी सवाल पूछे जाते हैं, जो मैं आपको क्लॉक में पूर्ण करा चुका हूं। अभी एसएससी सीजीएल का नया सिलेबस आया है, जिसमें जो है अगर हम लोग देखें तो पहली परीक्षा और दूसरी परीक्षा दोनों में ही रीजनिंग की भूमिका महत्वपूर्ण है। पहले बैंक में नॉन वर्बल पूछा जाता था, लेकिन एक समय के बाद जब बैंक ने नॉन वर्बल को पूछना बंद किया तो फिर नॉन वर्बल पूछा जाना लगभग लगभग बंद हो गया। लेकिन सीजीएल की परीक्षा को अगर हम लोग देखें, उसमें टीयर 1 टीयर 2 के सिलेबस को देखें तो लगभग ये सभी टॉपिक आपके नॉन वर्बल में जो है आपके दिए गए हैं। सब टॉपिक आपको नॉन वर्बल में पढ़ना है। तो अगर आप सीजीएल की तैयारी कर रहे हैं तो आपको ये दो टॉपिक तो करना ही है, क्योंकि प्रत्येक सीजीएल के पेपर में इन दोनों टॉपिक से प्रश्न जो टीयर 1 में पूछे ही जाते रहे हैं, लेकिन आपको इन सब टॉपिक्स को भी करना है। तो यूपी ट्रिपल एस सी वाले सभी सदस्यों के लिए पहले मैं आपसे ये बताऊंगा कि सबसे पहले आपको इन तीन टॉपिक्स को पढ़ना बहुत जरूरी है। इन तीन टॉपिक्स को आप तैयार कर लीजिए और मेरा मानना है कि इन तीन टॉपिक्स से लगभग चार प्रश्न आपके बनेंगे, क्योंकि जो ट्रेंड है उनमें चार प्रश्न लगा, लगभग आपके यहाँ से पूछे जा रहे हैं। तो हम चार प्रश्नों की तैयारी कर रहे हैं। तीनों टॉपिक बहुत ही आसान है। मैं Paper cutting&folding से शुरुआत कर रहा हूं। तो आज का टॉपिक हमारा है Paper cutting&folding। आइए इस महत्वपूर्ण टॉपिक की शुरुआत करते हैं। Paper cutting&folding टॉपिक आपको कठिन लगता होगा, क्योंकि इसके प्रश्न हमें ऐसे लगते हैं कि पेपर को जब हम कैंची से काटें तभी हम इसका उत्तर कर सकते हैं। नहीं, Paper cutting&folding टॉपिक एक मेंटल प्रोसेस है।
आज नवरात्रि का पहला दिन है और मैं नवरात्रि के पहले दिन कल सुबह की क्लास आप लोगों के लिए रिकॉर्ड कर रहा हूं, तो आप सभी लोगों को नवरात्रि की ढेरों शुभकामनाएं और माता रानी की कृपा सदैव आप लोगों पर बनी रहे। आप सभी लोग अपने लक्ष्य को प्राप्त करें, जल्दी से जल्दी आपको सरकारी नौकरी मिले जो आपका सपना है। मैं अनंत शुभकामनाएं आपको प्रेषित करता हूं। हालांकि यह क्लास आपको कल मिलेगी, मतलब दूसरे दिन मिलेगी, लेकिन मैं आज से ही शुभकामनाएं आपको प्रेषित करता हूं। दूसरी चीज मैं ये कहना चाह रहा हूं कि यह कक्षाएं आप क्रम से करते रहिए, कक्षाएं आपके लिए बहुत वैल्यूएबल है। यह सभी कक्षाएं आपको Ravi P Tiwari official YouTube channel से दी जा रही हैं। यह भी target with Alok online institute का ही एक चैनल है, संस्थान का एक चैनल है, जिसको अलग से कई कई प्रक्रियाओं के लिए बनाया गया है। तो आप सभी लोग इस चैनल को जो है सब्सक्राइब कर लें और आपका प्यार इस चैनल को मिल भी रहा है, target with Alok online institute को ही मिल रहा है। यह संस्थान समर्पित है आप सभी लोगों के लिए, ठीक है। तो आइए हम लोग Paper cutting and folding की शुरुआत करते हैं। Paper cutting and folding के बारे में मैं आपको ये बता दूं कि यह जो है बहुत आसान टॉपिक है। यह बेसिकली एक मेंटल प्रोसेस है और इस मेंटल प्रोसेस को हम लोग अगर देख लें, जान लें, तो इसमें ऐसी कोई भी चीज नहीं है कि किसी पेपर को आपको काटना पड़ेगा या देखना पड़ेगा। तीन नियमों पर हम लोग इस पूरे टॉपिक को ले चलते हैं। तीन नियमों के अनुसार इस पूरे टॉपिक को हम लोग पढ़ लेते हैं। सबसे पहला जो हम लोग लिखेंगे वो ये है कि ऊपर और नीचे के परिवर्तन, ध्यान से समझिएगा, अभी मैं आपको समझाऊंगा अभी सब। ऊपर और नीचे के परिवर्तन परिवर्तन विपरीत होते हैं, विपरीत होते हैं। पहला। दूसरी बात जो है, है ना, दाएं और बाएं के परिवर्तन, लेफ्ट और राइट के परिवर्तन की बात मैं कर रहा हूं, दाएं और बाएं के परिवर्तन परिवर्तन एक समान होते हैं, मतलब एक समान होते हैं, मतलब इनमें कोई भी परिवर्तन नहीं होता, इक्वल होते हैं, ठीक है। और तीसरा, कॉर्नर कभी भी, कॉर्नर कभी भी परिवर्तित नहीं होता, मतलब कॉर्नर में कभी भी कोई चेंज नहीं होता। अगर हम तीनों बातें अच्छे से समझ लें तो हमें इस टॉपिक को सीखने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। तो सबसे पहले एक एक बात पर हम लोग चलते हैं, कैसे ये परिवर्तन होते हैं। जैसे मान लीजिए कोई भी पेपर जब आपको काटने के लिए बेटा दिया जाता है तो उसकी निशानी ये होती है कि उसमें कुछ एरो लगे होते हैं और कुछ संकेत लगे होते हैं। जैसे ये पेपर है और इस पेपर का कोई हिस्सा आपको काटने के लिए दिया गया, सपोज करिए ये हिस्सा आपको काटने के लिए दिया गया ऐसे, और इसमें एरो लगा है, और एक हिस्सा ये दे दिया गया और इसमें एरो लगा है। इसका मतलब है अगर दो एरो लगे हैं तो ये पेपर दो जगह से काटा गया है, दो तरीके से काटा गया है। अब यहां पे देखिए सीखने वाली बात क्या होती है कि सबसे पहले अगर हमने किसी पेपर को इस तरीके से मोड़ा है ये पहला एरो लगाया है, तो इसका मतलब यह है कि हमने इस पेपर को लेफ्ट से राइट की ओर मोड़ा है। जैसे ये हमारा लेफ्ट है और ये क्या है हमारा राइट, तो ये लेफ्ट से हमने राइट की ओर मोड़ा है, मतलब एक जो पेपर था उस पेपर को हमने क्या कर दिया है, मोड़ के आधा कर दिया है। मैं एक पेपर लेके आपको समझाऊं तो शायद आपको बेहतर तरीके से चीज समझ में आएगी कि जैसे ये पेपर है, ये पेपर है और हमने इस पेपर को ऐसे मोड़ दिया है, इस तरीके से हमने पेपर को मोड़ दिया। क्लियर है? तो ये वो वाली स्थिति है। यह जो दूसरा एरो लगा है, ये स्थिति कैसी है? दूसरे एरो में अगर हम लोग देखें, मतलब यह एक पेपर है और इस पेपर को हमने अब ऐसे मोड़ दिया है, यह दूसरी स्थिति है। अगर हम दोनों स्थिति को देखें तो दोनों स्थिति ये है, ठीक है। और अगर हम एक स्थिति को देखें, पहली वाली स्थिति को, तो पहली वाली स्थिति ये है। तो हमेशा जब पेपर आपको दिया जाएगा तो पेपर में जो एरो लगे होंगे तो एरो ये दिखाता है कि इस पेपर की कितनी फोल्डिंग है, कितनी जगह से मोड़ा गया है। अगर दो फोल्डिंग होगी तो पेपर में नंबरिंग नहीं होगी, लेकिन दो से ज्यादा फोल्डिंग तब भी होगी तो पेपर में नंबरिंग होगी कि इस पेपर को कैसे मोड़ा गया है। जैसे मान लीजिए, सपोज करिए मैं आपको ऐसे दिखा रहा हूं कि एक पेपर है, पहले पेपर समझ लीजिए। ये मान लीजिए एक पेपर है। अब इस पेपर में ऐसी मैंने तीन स्थितियां बनाई, एक, दो और तीन। इसका मतलब इसमें तीन फोल्डिंग आपको दिखा रहा है, तीन जगह से मोड़ा गया है। तो अब जब तीन फोल्डिंग होगी तो हमेशा हमेशा ध्यान रख लीजिए कि तीन फोल्डिंग में सबसे पहली वाली फोल्डिंग ये है, दूसरी वाली फोल्डिंग ये है और तीसरी वाली फोल्डिंग ये है, नंबरिंग जरूर की होगी। दो से ज्यादा फोल्डिंग जब भी होती है तो कोशिश की जाती है एग्जामिनर द्वारा कि आपको नंबरिंग किया जाए ताकि आपको पता रहे कि कौन सी फोल्डिंग पहली है और कौन सी फोल्डिंग सबसे बाद की है, ठीक है। एक्सट्रीम लेवल की जब लेवल ऑफ डिफिकल्टी होती है तो तीन फोल्डिंग का प्रश्न आपसे पूछा जाता है, नहीं तो दो ही फोल्डिंग के प्रश्न आपको सहजता से पूछे जाते हैं। सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले खोला जाता है। यहां पर एक और बेसिक हमें याद रखना है, ध्यान दीजिएगा मैं क्या कह रहा हूं। सबसे बाद की जो फोल्डिंग होती है, सबसे बाद की फोल्डिंग को, को सबसे पहले ओपन करते हैं, ओपन करते हैं, ठीक है। सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले ओपन करते हैं। तो सबसे बाद की फोल्डिंग का मतलब यह है, जैसे ये तीसरी फोल्डिंग है तो तीसरी फोल्डिंग ही पहले ओपन होगी। प्रैक्टिकल भी है, जैसे मान लो एक पेपर है बेटा, समझ लो, पहले बेसिक समझ लो। हमने इस पेपर को पहला ऐसे मोड़ा, ठीक है, आधा। दूसरा हमने इस पेपर को ऐसे मोड़ा, ऐसे, और तीसरा हमने इस पेपर को ऐसे मोड़ दिया, और फिर हमने इस पेपर को ऐसे मोड़ दिया। तो सबसे बाद की जो फोल्डिंग है वही तो सबसे पहले खुलेगी। पहले ये फोल्डिंग खुली, फिर ये फोल्डिंग खुली, फिर ये फोल्डिंग खुली, फिर ये फोल्डिंग खुली। तो सबसे बाद की फोल्डिंग को हम क्या करते हैं, सबसे पहले खोलते हैं। यही हमारा तरीका है, ठीक है, यही Paper Cutting & Folding का तरीका है। अब जैसे एक एक करके हम लोग इसको सीखते हैं। जैसे मैंने हम लोगों ने बेसिक कॉन्सेप्ट लिया, एक पेपर लिया, और हमने केवल लेफ़्ट और राइट फोल्डिंग की, ठीक है, ऐसे, ठीक है। और हमने इस पेपर को यहाँ पे काट दिया, यहाँ पे ट्रायंगल से काट दिया और यहाँ पे सर्कल से काट दिया। और मैंने कहा कि अब इस पेपर को काटा गया तो इसका मतलब यह है कि पहले इस पेपर को मोड़ा गया है और फिर इस पेपर को क्या किया गया है, काटा गया है। जब हम इसका उत्तर बनाएँगे तो हम इसका उत्तर कैसे बनाएँगे, बिल्कुल सरलता से समझिए, बेसिक से। इसके आंसर को हम यहाँ पर ड्रॉ कर रहे हैं। तो जब कोई पेपर यहाँ आया तो हम जब इसको यहाँ से खोल के यहाँ करेंगे तो इस तरफ़ का जो कोना होगा वो लास्ट में जाएगा। जैसे आप इस कॉर्नर को यहाँ लेके आए थे, जब आपने इस पूरे कॉर्नर को खोल के यहाँ पे किया तो जो लास्ट वाला हिस्सा होगा वो लास्ट में शिफ्ट होगा और यहाँ वाला हिस्सा तुरंत यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। जैसे अगर हम इसका आंसर बनाएँ तो हम लोगों ने पहला बेसिक क्या लिखा था कि लेफ़्ट और राइट के परिवर्तन कैसे होते हैं, एक समान होते हैं, ठीक है। तो ये ट्रायंगल है। अब जब हम इस पेपर को खोल रहे हैं तो ये वाला हिस्सा यहाँ चला जाएगा, तो ये ज़ीरो होगा और ये ट्रायंगल होगा, लेकिन परिवर्तन एक समान होंगे क्योंकि जैसा आपने लिया था वैसे ही आपने हटा दिया, तो इसका मतलब है इसमें कोई भी चीज़ चेंज नहीं होगी, परिवर्तन एक समान होंगे, ठीक है। फिर यहाँ पे जब हम देखते हैं तो ये ज़ीरो हो गया और ये ट्रायंगल हो गया, ठीक है, क्योंकि यहाँ का कोना यही हो जाएगा। जैसे आप ऐसे मेरे हाथ से समझ लीजिए कि मैं एक हाथ, ये पेपर है, ठीक है, और इस पेपर को मैंने यहाँ पे काटा, ठीक है। अब जब मैं इस हाथ को ऐसे खोलूँगा तो ये वाला जो हिस्सा है ये लास्ट में चला जाएगा। ऐसे खोला, ये देखो, ये देखो, ये हिस्सा है और ये हिस्सा कहाँ चला गया, तो ये वाला जो हिस्सा था ये पलट के यहाँ चला गया और ये जो हिस्सा था ये हिस्सा पलट के यहाँ आ गया, इस तरफ़ आ गया। तो हमेशा कॉर्नर कॉर्नर में जाता है और ये वाला सेंटर सेंटर में आता है, तो इसका आंसर हमारा क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा। और बड़ी आसानी से आप इसको समझ सकते हैं। तो पहला वाला बेसिक यहाँ पे हमारा क्लियर हुआ कि लेफ़्ट और राइट में कोई भी परिवर्तन नहीं होता, लेफ़्ट और राइट हूबहू होते हैं। जैसे अब इतना आसान नहीं है कि हमेशा आपसे इतना ही आसान पूछा जाए। मान लो कोई पेपर ऐसे दे दिया गया, ठीक है, ऐसे है, ठीक है। अब ये ट्रायंगल है, ये ट्रायंगल है, ये ज़ीरो है, यह एक रेक्टेंगल बनाया गया, ये सर्कल बनाया गया, ये एक ट्रायंगल बनाया गया, ठीक है। यहाँ पे भी एक ट्रायंगल ऐसे बनाया गया और यहाँ पे एक ट्रायंगल ऐसे बनाया गया और ये पेपर पूरा इस तरफ़ आ गया। क्लियर? अब हमें इस पेपर को, इसमें एक फोल्डिंग थी, हमने इस पेपर में एक फोल्डिंग दिखा दी इस तरीके से और ये फोल्डिंग करके पेपर यहाँ आ गया। अब आपको इसका आंसर बनाना है, तो इसका आंसर आप कैसे बनाएँगे बताइए। जब हमें इसका आंसर बनाना है यहाँ पर, तो इसको ये देख लीजिए यहाँ पर, इसके आंसर का मतलब ये हो गया यहाँ पर कि जो बेसिक आकृति में था वो तो बेसिक आकृति में होगा, मतलब ये रेक्टेंगल यहाँ होगा, ये सर्कल यहाँ होगा, ये ट्रायंगल यहाँ होगा, यह जो आपका ट्रायंगल है ये ट्रायंगल यहाँ होगा, ये ट्रायंगल यहाँ होगा, ये ट्रायंगल यहाँ होगा, ये ट्रायंगल यहाँ पे होगा और ये सर्कल यहाँ पे होगा, ठीक है।
जब आप इसको यहाँ पे ले जाएँगे इस तरीके से तो सबसे पहले ये वाला जो आपका कॉर्नर है ये यहीं शिफ्ट हो जाएगा, ये कॉर्नर, तो ये आपका यहाँ आ जाएगा। मैं बराबर कर लूँ थोड़ा सा, आराम से समझिए एक एक प्रोसेस को, और आज साथ में एक पेपर भी रख लीजिए। यह आपका हिस्सा बीच में है, ये बीच में ही आ जाएगा जैसे बीच में है। यह कॉर्नर आपका यहाँ पे आ जाएगा। अब देखो यह ट्रायंगल आपका बिल्कुल इसके बगल में शिफ्ट हो जाएगा जैसे शिफ्ट है, और यह वाला जो हिस्सा है बेटा, जैसे ये जीरो यहाँ पे आएगा, ठीक है, और यह वाला जो हिस्सा है ये जीरो, यह ट्रायंगल आपका यहाँ शिफ्ट हो जाएगा। मतलब हूबहू जब हम इसको ऐसे पार्टीशन को देखते हैं, जब इस हम इस पार्टीशन को लाए तो बीच वाले हिस्से बीच में, कॉर्नर वाले हिस्से कॉर्नर में, और जिस तरीके से पार्टिकल था पूरा ये पार्टिकल हमारा यहाँ गया, ठीक है। लेकिन जब हम ऊपर और नीचे के परिवर्तन में होते हैं तो ये प्रक्रियाएँ बदल जाती हैं। सेम देख लो यहाँ पे, जैसे मान लो यहाँ पे हम एक और आकृति ले लें, जैसे मान लो हमने एक पेपर लिया और इस पेपर में हमारी जो फोल्डिंग है वो ऐसे है। अब हमने यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाया और यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाया और जीरो बनाया, और यहाँ पे एक ट्रायंगल बनाया, यहाँ पे जो है कुछ नहीं बनाया, और यहाँ पे हमने एक आयत बना दिया ऐसे। ध्यान देने योग्य बात है, जब हम इसको ऊपर की तरफ ले जा रहे हैं तो सेम प्रक्रिया यहाँ पर थी कि जो नीचे का हिस्सा है वो सबसे ऊपर चला जाएगा, जो नीचे का हिस्सा है बेटा वो सबसे ऊपर चला जाएगा और ये वाला हिस्सा यहीं पलट जाएगा। लेकिन नीचे से जब आप इसको ऊपर ले जाएँगे तो ये जस्ट एक दूसरे के अपोजिट हो जाएँगे, बदल जाएँगे। कैसे बदल जाएँगे? जैसे देखो, अगर हम इसको हल करें तो ये वाला हिस्सा सबसे ऊपर जाएगा, लेकिन ये ट्रायंगल यहाँ पर विपरीत हो जाएगा, ठीक है, ये ट्रायंगल भी यहाँ पर विपरीत हो जाएगा, ठीक। ये ट्रायंगल जो विपरीत है जब यहाँ पे आएगा तो ये ट्रायंगल सीधा हो जाएगा। जैसे वाटर इमेज हम लोग करते हैं, जीरो तो सीधा होके भी ऐसे रहेगा और रेक्टेंगल ऐसे का ऐसा रहेगा। अब इसके लिए जो सही आकृति होगी वो ये होगी। तो मैंने आपको जो पहला बेसिक बताया था वो ये बताया था, यहाँ पे याद रखिए क्या बताया था कि जो बाएँ और दाएँ के परिवर्तन होते हैं वो कैसे होते हैं, एक समान होते हैं, जो आप इसमें देख रहे होंगे, ठीक है। फिर मैंने आपको यहाँ पर दूसरा बेसिक बताया था कि जो ऊपर और नीचे के परिवर्तन होते हैं वो एक दूसरे के क्या होते हैं, विपरीत होते हैं। जैसे आप देख रहे हैं कि ये ट्रायंगल जो था ये ट्रायंगल यहाँ चला गया, ये ट्रायंगल जो था ये ट्रायंगल यहाँ चला गया, और ये परिवर्तनों की रूपरेखा कैसी हो गई, एक दूसरे के विपरीत। क्लियर हुई बात? अब ऐसा भी नहीं है कि मैं सवाल आपको कराऊँगा, पहले बेसिक क्लियर कर लीजिए। अब ऐसा भी नहीं है कि ये आकृतियाँ एक दूसरे के हमेशा विपरीत ही रहें या हमेशा सिंगल सिंगल कॉन्सेप्ट भी दिया जाए। हमें ऐसा भी हो सकता है कि हमें एक ही पेपर में कई तरीके के सवाल दे दिए जाएँ। देखिए मैं पूरा आपको कवर करा देता हूँ, बेसिक से आप सुनते रहिए, ठीक है। चलो अब जैसे मान लो एक कॉन्सेप्ट ले लिया, एक कॉन्सेप्ट ले लिया, दोनों कॉन्सेप्ट को आसानी से मर्ज कर लिया। अब हमने एक पेपर लिया, हमें एक ऐसा पेपर दिया गया, बिल्कुल आराम समझते चलिएगा बेटा।
दो एरो का मतलब बेटा ये है कि इसमें दो फोल्डिंग है, मतलब पहले किसी पेपर को ऐसे किया गया और फिर उस पेपर को ऐसे किया गया। तो अब यहाँ पर एक ट्रायंगल काटा गया है, एक ट्रायंगल काटा गया है, एक सर्किल काटा गया है, यहाँ पे भी एक ट्रायंगल काटा गया है, एक सर्किल काटा गया और एक ट्रायंगल काटा गया, और ये आपको ऐसे दे दिया गया, दो फोल्डिंग। तो जैसे कि मैंने आपको बताया बेटा कि सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले खोलते हैं। क्या बताया? सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले खोलते हैं। अगर हम इसी में उत्तर बनाने की कोशिश करें तो पहली फोल्डिंग तो ये होगी और दूसरी फोल्डिंग ये। अगर आप नहीं समझ पा रहे हो तो मैं इस प्रक्रिया को एक बार समझाऊं आपको। क्या एक पेपर है, ठीक है। अब पहली फोल्डिंग तो ये हो गई, हो गई, और दूसरी फोल्डिंग ये हो गई। अब इसको यहाँ पे काटा गया, यहाँ पे ये काटा गया, यहाँ पे काटा गया। तो सबसे पहले हम इसी फोल्डिंग को तो खोलेंगे। तो पहली फोल्डिंग जो ओपन करेंगे वो ऊपर से नीचे की ओर होगी, ये नीचे से ऊपर की ओर होगी, देख रहे, देख रहे हैं ना। तो पहली फोल्डिंग को जब हम करेंगे तो पहली फोल्डिंग हमारी बेटा कौन सी होगी बताओ? तो पहली फोल्डिंग हमारी ये होगी। तो पहले हम इसको खोलेंगे, आराम से समझिए। तो ये जीरो यहाँ होगा, लेकिन ऊपर और नीचे के परिवर्तन एक दूसरे के विपरीत होते हैं, तो ये ट्रायंगल यहाँ आ जाएगा बट विपरीत होगा, और ये ट्रायंगल भी यहाँ आएगा जब लेकिन विपरीत होगा, ये ट्रायंगल भी यहाँ आएगा लेकिन विपरीत होगा, ये जीरो यहाँ आएगा, ये ट्रायंगल यहाँ आएगा लेकिन विपरीत होगा। हो गया। अब जब हम इसको यहाँ से यहाँ ला रहे हैं, गौर से देखो, जब हम इसको यहाँ से यहाँ ला रहे हैं तो इसको यहाँ से यहाँ लाने का मतलब क्या हो गया बेटा कि ये देखो बेटा यहाँ पर अब ये वाला कॉर्नर सबसे लास्ट में शिफ्ट होगा, ये जीरो होगा, ठीक है। अब कोई बदले परिवर्तन तो होगा नहीं। यहाँ पे क्या होगा, ट्रायंगल होगा, ये लास्ट वाला। फिर यहाँ पे क्या होगा, ट्रायंगल होगा, यहाँ पे क्या होगा, जीरो। अब बीच वाले कॉर्नर को लेते हैं तो ये हूबहू होगा ट्रायंगल, यहाँ कोई परिवर्तन नहीं होगा, ये भी जीरो होगा और ये यहाँ ट्रायंगल होगा। अब सबसे लास्ट वाले को लेते हैं, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल, ये ट्रायंगल और ये ट्रायंगल। तो इस सवाल के लिए यह आपका उत्तर होगा, यह आपकी बिल्कुल सही आकृति होगी जो आपने यहाँ पे देखी, सही आकृति होगी जो आपने यहाँ पे देखी। क्लियर है? तो इसको समझने में कोई दिक्कत नहीं, इसको आप लोग आराम से कर सकते हैं। ठीक, फिर देखो, फिर मैं एक सवाल देता हूँ, आइए। अगर मैं एक सवाल आप लोगों को दूँ, चूँकि आप लोग रिकॉर्डिंग मोड में हैं, लेकिन मैं उम्मीद करूँगा कि आप सभी लोग 30 सेकंड में इस सवाल को जरूर कर लेंगे, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक सवाल बिल्कुल उसी तरीके से दिया जैसे मैं आपको बता रहा हूँ। एक फोल्डिंग मैंने ये डाली और एक फोल्डिंग मैंने ये डाली। यहाँ पर मैंने ट्रायंगल दिया, यहाँ पर जीरो दिया, यहाँ पर ट्रायंगल दिया, यहाँ पे मैंने एक ट्रायंगल दिया और यहाँ पे मैंने एक ट्रायंगल दिया, ठीक, और मैंने कुछ नहीं दिया, ठीक, ये, ये स्थिति। और यहाँ पे मैंने एक रेक्टेंगल दे दिया।
अब अगर इसका उत्तर बनाना है तो मुझे लगता है इसका उत्तर बनाने में अब आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, क्योंकि दोनों तरह के मर्ज कॉन्सेप्ट इसमें काम कर रहे हैं। क्या काम कर रहे हैं कि नीचे से ऊपर के परिवर्तन विपरीत होंगे और बाएँ से दाएँ के परिवर्तन एक समान होंगे। क्योंकि आपने इतना पढ़ लिया है इसलिए इसको आप तुरंत हल भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत इसमें आपको नहीं होगी। तो आइए इसके हल पे चलते हैं। तो इसका हल हम कैसे बनाएँगे, तो देखिए अब हम पहले इसके एक सॉल्यूशन को, इसका एक चित्र बनाते हैं, ठीक है। इस चित्र को हमने बनाया और इस चित्र को बनाने के बाद ये हमने लिया, पहले मूल आकृति ले ली हमने, ठीक है। अगर हम मूल आकृति में इस लाइन को ना भी लिखें तो भी हम इसको हल कर सकते हैं। कैसे हल करेंगे, देखो जैसे ये ट्राइंगल है, ये जीरो है, ये ट्राइंगल है, ये रेक्टेंगल है यहाँ पे, ठीक है, आपका रेक्टेंगल है, ये ट्राइंगल है यहाँ पर और ये ट्राइंगल है, ये तो कंफर्म हो गया। अब ये पूरी प्रक्रिया ऊपर जाएगी, ठीक है। जब ये पूरी प्रक्रिया ऊपर जाएगी बेटा तो ऊपर, ठीक है, हम इसको थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं, ठीक है। अब ये प्रक्रिया जब ऊपर जाएगी तो सबसे पहले जो परिवर्तन होंगे वो नीचे से ऊपर के होंगे, तो ये ट्राइंगल सीधा हो जाएगा, ये ट्राइंगल सीधा हो जाएगा, ये रेक्टेंगल यहाँ पे आ जाएगा, है ना। अब ये ट्राइंगल ऊपर जाएगा तो ये विपरीत हो जाएगा, ये ट्राइंगल ऊपर जाएगा तो विपरीत हो जाएगा, ये जीरो हो जाएगा। अब यह पूरी प्रक्रिया यहाँ पे शिफ्ट होगी, तो जो बीच वाले आपके रेक्टेंगल हैं वो तो हूबहू बीच में आ जाएँगे, इसमें कोई भी परिवर्तन आपका नहीं होगा। ये जो लाइन है ये सबसे लास्ट में चली जाएगी। जैसे देखो ये ट्राइंगल है, ये ट्राइंगल हो गया, फिर इसके बाद नीचे वाला ये ट्राइंगल है, ये ट्राइंगल हो गया, फिर ये ट्राइंगल है, ये ट्राइंगल हो गया, फिर ये ट्राइंगल हो गया, ठीक है। चलो ये हो गया। बीच की प्रक्रिया आप बीच में देख रहे हैं, ये जीरो हो गया और ये नीचे भी जीरो हो गया। अब ये वाला देखो, ये ट्राइंगल, ये ट्राइंगल, ये ट्राइंगल और ये ट्राइंगल। और मुझे पूरा विश्वास है कि प्रत्येक बच्चे को ये चीज अब समझ में आ गई होगी कि बेसिकली हम लोग इन दो कॉन्सेप्ट को लेके कैसे चल रहे हैं। और मैंने जो तीन बेसिक्स आपको शुरुआत के बताए थे वो तीन बेसिक्स भी आपको क्लियर हो गए। अब लेकिन ऐसा जरूरी नहीं कि हमेशा सवाल इतना ही सरल आता है, है ना, सवाल कठिन भी आते हैं। जैसे तीन फोल्डिंग कर दें तो हमें क्या करना है, तो बेसिक आपको यही रखना है। जैसे तीन फोल्डिंग करें, जैसे चार फोल्डिंग करें, तो बेसिक हम लोग यही रखेंगे। बेसिक में हमारे दृष्टिकोण में कोई भी परिवर्तन नहीं आएगा। जैसे देखो बेटा, यार बहुत आसान लगने लगा होगा अब ये टॉपिक हमें आपको। देखो जैसे मान लो यह एक हमारे लिए कागज बनाया गया, बहुत आराम से समझो बेटा, टोटल मेंटल प्रोसेस समझ लो एक गेम खेल रहे हो, एक दो, ठीक, और तीन, पहली फोल्डिंग, दूसरी फोल्डिंग और तीसरी फोल्डिंग। अब इस पेपर को बेटा यहाँ काटा गया, triangle triangle circle circle triangle और ट्रायंगल, मतलब, और ये नंबरिंग कर दी गई पहली, दूसरी और तीसरी।
अब तीन पार्ट में फोल्डिंग कर दी गई, तो तीन पार्ट में फोल्डिंग कर दी गई, तब भी आपके लिए प्रक्रिया कठिन नहीं होनी चाहिए, आपको परेशान नहीं होना चाहिए। क्यों परेशान नहीं होना चाहिए, देख लो। जैसे देखो, जब इसका सॉल्यूशन हम बनाएँगे तो मैंने आपको क्या बताया, बेसिक से चलो। सबसे पहली फोल्डिंग को सबसे बाद में खोल, सबसे बाद की फोल्डिंग को सबसे पहले खोलेंगे, तो तीसरी फोल्डिंग, तो ये परिवर्तन तो ऊपर से नीचे हो रहा है। अब ये पेपर बना कैसे है, पहले इसको समझो। जैसे एक पेपर है, तो ये पेपर का पूरा हिस्सा है, तो सबसे पहले इस पेपर को इतना मोड़ा गया, ऐसे आधा हो गया। फिर इस पेपर को ऐसे मोड़ा गया, ऐसे, और फिर दोनों को मोड़ के इस पेपर को ऐसे मोड़ दिया गया, तीसरा। अब यहाँ पे काटा गया, गौर से सुनना, तो पहले तीसरी परत खुली, अभी आया, फिर ये परिवर्तन लाइट, मतलब ये पूरा जितना आया ये पूरा एक इस तरफ जाएगा, और फिर जितना बचा है ये पूरा कटा हुआ है इस तरफ जाएगा, क्योंकि जब ऐसे करके मोड़ा गया बेटा तो कटा तो प्रत्येक कोना होगा, क्योंकि सब मुड़ा है। तो पहले में सब, फिर दूसरे में सब, फिर तीसरे में सब। ठीक, कैसे देखो आसानी से बनाते हैं इसको। सबसे पहले जब हम इस पेपर को बेटा ओपन कर रहे हैं तो इस ओपन करने वाले पेपर को ये देख लो, थोड़ा बड़ा कर लेते हैं कि हमारी जो वास्तविक स्थिति थी वो ये थी कि बीचों बीच हमें एक ट्रायंगल ये काटा गया था यहाँ पर, फिर दोनों जीरो काट के दिए गए थे, फिर नीचे ट्रायंगल। अब इधर देखो, सबसे पहले बीच वाले हिस्से को ऊपर ले जाओ, दो हिस्सों में बांट दो, ठीक। दो हिस्सों में मैं इसलिए बांट रहा हूं ताकि आपको समझ आए। तो पहली फोल्डिंग तो आपकी ये थी, और हाँ, और ये थी, और ये थी। तो पहले तो हम इसको अपोजिट करते हैं ऊपर, तो जब अपोजिट करेंगे तो ये तो यहीं आ जाएगा रेड से, ये भी यहीं आ जाएगा अपोजिट, फिर ये जीरो आ गए दोनों के। अब ये हिस्सा जब ऊपर गया यहाँ पर तो ये यहाँ हो गया और ये यहाँ हो गया, हो गया बेटा। अब गौर से देखो, जब ये यहाँ हो ही गया है यहाँ, तो अब सबसे पहले हम इस तरफ वाली फोल्डिंग को खोलेंगे, तो इस तरफ वाली फोल्डिंग यहाँ से लेके यहाँ तक जाएगी, तो ये वाला जो कॉर्नर है वो सबसे लास्ट में यहाँ आएगा। कैसे, ये देखो, ये भाई ये पढ़ना यहाँ से मोड़ा गया ना ये, फिर ये बेटा जीरो, और फिर ये आ जाएगा, फिर यहाँ पे ये ट्रायंगल आ जाएगा, फिर ये जीरो आ जाएगा यहाँ पे, और फिर ये ट्रायंगल आ जाएगा, और ये वाली लाइन यहीं शिफ्ट हो जाएगी, ये ये ये, फिर ये और ये और ये, ये करके दिखाओ, ये करके दिखाओ। आसान हो गया, आधा हल हो गया, आधा हो गया तो फिर पूरा हो गया, अब बचा ही क्या है इसमें। अब देखो, अब ये हिस्सा यहाँ से निकलेगा, क्योंकि देखो ये पेपर यहाँ से यहाँ तक मुड़ा था, ऐसे ये खोल दिया, अब ये पेपर जो है वो यहाँ से मुड़ा, तो ये वाला कॉर्नर बेटा सबसे लास्ट में आएगा, तो ये फिर जीरो, फिर ये ट्रायंगल, फिर ये ट्रायंगल, फिर ये जीरो, फिर ये ट्रायंगल। क्लियर। अब ये पेपर यहाँ होगा, ये जीरो, ये जीरो, ये ट्रायंगल, ये जीरो और ये ट्रायंगल। तो इसका सही सॉल्यूशन हमारा क्या हुआ? इसका सही सॉल्यूशन बेटा हमारा ये हो गया। क्लियर है? हो गया? तो ऐसे हमें कोई भी पेपर मिले, कोई भी सवाल मिले, दो फोल्डिंग मिले, तीन फोल्डिंग मिले, हम आसानी से इसको कर सकते हैं। एक चीज, अब ऐसा भी जरूरी नहीं है कि हमें पेपर हमेशा रेक्टेंगल शेप में ही मिलेगा या स्क्वायर शेप पे ही मिलेगा, नहीं। ऐसा भी हो सकता है कि हमें पेपर रेक्टेंगल और स्क्वायर शेप के अलावा भी मिले, भाई ट्रायंगल शेप में भी पेपर मिल सकता है, बिल्कुल मिलेगा। तो जब ट्रायंगल शेप में पेपर मिले तो हम लोग क्या करेंगे, ये भी हमें देखने की बात है। तो एक शेप तो आपको समझ में आ गया। अब पेपर का शेप सपोज करिए ट्रायंगल है, जैसे मान लो यह एक पेपर है इस शेप का, और इस शेप के पेपर में यह एक ऐसे मोड़ा गया इसको। ट्रायंगल शेप के पेपर को समझना थोड़ा सा कठिन होता है, है ना? क्यों कठिन होता है मैं वो भी बताता हूं। क्योंकि जब हम इसको मोड़ते हैं, गौर से देखो, जब हम इस फोल्डिंग को मोड़ा हमने, तो इस फोल्डिंग का मतलब क्या हो गया कि आधा जो इसका फोल्डिंग होगा बेटा, वो फोल्डिंग यहां तक आएगा ऐसे, ठीक है। जब हम इस फोल्डिंग को ऐसे मोड़ेंगे, ऊपर से जब नीचे आएगा तो ये ये हिस्सा कवर नहीं करेगा, ये हिस्सा ऐसे ही रह जाएगा, बाकी पूरा कवर कर लेगा। समझ में आया कैसे कह रहा हूं? जैसे मैं एक ट्रायंगल आपको बना के दिखाता हूं, देखो तब आपको समझ में आएगा। बिना किए जग में जय जयकार नहीं होती, और मेरे प्यारे बच्चों मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। तुम पेट में भी अच्छा स्कोर करोगे, मुझे भरोसा है, और वीडियो बन के भी तुम मेरे पास आओगे, है ना, कि सर मैं वीडियो बन गया, और उसी दिन जो है मुझे सबसे ज्यादा प्रसन्नता होगी कि मेरा बच्चा वीडियो बन गया, ठीक है। देखो जैसे एक ट्रायंगल शेप है, ट्रायंगल शेप है, जब हम इसको ऐसे मोड़ेंगे बेटा इस ट्रायंगल शेप को, तो ये पूरा कवर करेगा इसको। देखो ये कवर किया पूरा, आधा हिस्से को जब मोड़ेंगे, जब पहली फोल्डिंग को लेंगे तो ये पूरा कवर करेगा। लेकिन जब आप दूसरी फोल्डिंग को लोगे तो गौर से देखो, यह फोल्डिंग जब मुड़ेगी तो यह नीचे तक तो आएगी, ये वाला हिस्सा आपका खाली रहेगा, ये ये मोड़ने में नहीं आएगा। समझ रहे हो ना क्यों नहीं आएगा? नहीं आएगा, ये वाला हिस्सा तो खाली रहेगा, बट ये मोड़ने में नहीं आएगा। क्यों मोड़ने में नहीं आएगा? नहीं आएगा। देखो इसलिए नहीं आएगा बेटा क्योंकि ये मोड़ने में तब आता जब ये पेपर पूरा यहां तक होता।
तो ये नीचे तक के हिस्से को कवर करता, लेकिन ये पेपर पूरा यहाँ तक नहीं है, इसलिए नीचे के हिस्से को कवर नहीं करेगा। तो ट्रायंगल शेप की प्रॉपर्टी जब भी आप पेपर में हल करो, अगला सेशन मेरा इस पे सीट सॉल्यूशन पे होगा, परेशान मत हो, और मैं बेहतरीन सवालों की एक सीट आपको सॉल्व कराने वाला हूँ। तो पहले मैं एक बताता हूँ, ऐसे मान लो मैंने इसमें एक ही फोल्डिंग किया ऐसे, तो जब मैंने इसमें एक फोल्डिंग किया ऐसे, तो मैंने यहाँ पे ये काटा और इस कॉर्नर पे ये काटा, यहाँ पे मैंने जीरो रखा, यहाँ पे मैंने ट्रायंगल रखा, ठीक है, कोई बात नहीं। अब ये फोल्डिंग ऐसी है, तो जब आप इस फोल्डिंग को खोलेंगे तो कोई दिक्कत नहीं, ये कॉर्नर तो यहाँ आ जाएगा तो ट्रायंगल का ट्रायंगल हो जाएगा, ये कॉर्नर यहाँ आ जाएगा, ये कॉर्नर यहाँ आ जाएगा, ये कॉर्नर यहाँ आ जाएगा, तो इसका सॉल्यूशन ऐसे बन जाएगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। कोई भी पेपर आप कहीं भी रख लीजिए तो ट्रायंगल शेप की ऐसी दिक्कत नहीं आएगी। ट्रायंगल शेप में थोड़ा सा सोचना हमें कब होता है, या सोचने वाली बात हमें ट्रायंगल शेप में कब मिलती है, जब हम क्या करते हैं, देखो ये है, ये अगर यहाँ पे ट्रायंगल शेप है बेटा और हमने इसको दो हिस्सों में लिया है, एक हिस्सा तो हमने ये लिया है और दूसरा हिस्सा ये लिया है, ये हिस्सा थोड़ा सा आपको परेशान करेगा। कैसे, एक बार समझने की बात है। जैसे यहाँ पे आपने ट्रायंगल लिया, ठीक है, यहाँ पे हमने ट्रायंगल लिया, यहाँ पे जीरो लिया और यहाँ पे हमने एक ट्रायंगल लिया, ठीक है, और हम इसको कर रहे हैं और यहाँ पे हमने एक जीरो ले लिया। या भी इसको नहीं समझिए, इतना ही समझिए। जब पहली फोल्डिंग को बेटा आप ऊपर की तरफ खोल रहे हैं तो ध्यान रखिएगा कि पहली फोल्डिंग को खोलने में जो कॉर्नर है वो कॉर्नर चेंज नहीं होगा। जैसे अगर आप इस हिस्से की, इसका सॉल्यूशन मैं यहां बना रहा हूं ब्लैक कलर से, अगर आप इस हिस्से की फोल्डिंग को खोलेंगे तो गौर से देखो, यह जो है हो गया, यह हो गया और यह ट्रायंगल हो गया, ठीक है, और यह जब आपने इसको दूसरा मोड़ा था तो ये हिस्सा तो कवर ही नहीं हुआ। तो जब आप पहली फोल्डिंग को ऊपर खोलेंगे, ध्यान दीजिएगा, तो ये जो हिस्सा है ये हूबहू सीधा होगा, ये जीरो यहाँ होगा और ये ट्रायंगल यहाँ पर जो आपका सीधा था, ये ट्रायंगल यहाँ पे क्या हो जाएगा बेटा बताओ, ये ट्रायंगल यहाँ पर उल्टा हो जाएगा ऐसे, ठीक है, समझ रहे हो। मैं थोड़ा सा इसको और बड़ा करता हूं तो आपको ये चीज ज्यादा अच्छे से क्लियर हो जाएगी, ठीक है। ऐसे कर लो और इसको ऐसे कर लो, ठीक। अब ये तो देखो ऊपर वाली खुल गई, ये तीन सिंबल्स जो नीचे थे उसी कॉन्सेप्ट से कि नीचे से ऊपर जाने पे अपोजिट हो गए। अब जब आप इसको इस कॉन्सेप्ट में लेके आएंगे यहां से यहां, तो ये दूसरी वाली फोल्डिंग से तो ये कॉर्नर कवर हुआ था, तो ये कॉर्नर तो यहां आ गया। अब ये आपका यहां आ गया, ये यहां आ गया, ये आपका यहां आ गया, ये यहां आ गया, ये यहां आ गया और ये आपका यहां।
है ना? तो इसका राइट सॉल्यूशन जो होगा बेटा, वो इसका राइट सॉल्यूशन ये हो जाएगा, है ना? तो जब भी आप ट्रायंगल शेप के पेपर में रहे तो ट्रायंगल शेप के पेपर में हमेशा आपको देना है, देखना है कि ये हिस्सा आपका कवर नहीं होगा, है ना? चलो एक सवाल मैं और आपको बताता हूं, बेहतरीन सवाल एक और, ठीक। जैसे मान लो एक ट्रायंगल है और इस ट्रायंगल में, अच्छा मैं वो सवाल सीट में हल कराऊंगा आपको, तब ज्यादा अच्छा लगेगा आपको। इस ट्रायंगल में अगर हम लोग बेटा यहाँ पे देखें तो ये ट्रायंगल हो गया, ये जीरो हो गया, यह एक ट्रायंगल हो गया, ठीक है, और यहाँ पे एक आयत हो गया, ठीक। क्या आप लोग इसको हल कर लेंगे? कोई दिक्कत नहीं होगी इसको हल करने में? सभी लोग बताएं, हल हो जाएगा? आसानी से हल हो जाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। ऐसे बहुत सारे सवाल अभी आपको मिलेंगे, तब आपको लगाने में मजा आएगा। अभी मैं एग्जाम वाले सवाल जब आपको भेजूंगा तो आपको अच्छा लगेगा, पहले आप इसको पढ़े। तो अब देखो हम डायरेक्ट भी कर सकते हैं, कैसे? जैसे ये है तो ये जब ऊपर जाएगा तो ये ऐसे हुआ, जीरो का जीरो रहा। ये जब नीचे से ऊपर जाएगा तो ये ऐसे हुआ। अब ये यहाँ पे ऐसे होगा, ये जीरो होगा, ये ऐसे होगा, ये यहाँ ऐसे होगा, ये होगा और ये होगा, ये रेक्टेंगल यहाँ आ जाएगा। नीचे से ऊपर जाने में इस पर कोई परिवर्तन नहीं आएगा, क्योंकि ये कॉर्नर अछूता था तो ये कॉर्नर भी क्या है बताओ, अछूता है। यह सभी video Ravi Tiwari official YouTube channel से आपको दिए जा रहे हैं। ये भी संस्था का एक चैनल है, आप सभी लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। क्लियर है? तो यहाँ पे इस प्रक्रिया से हम लोग इसको आसानी से कर सकते हैं। नॉन वर्बल के जो टॉपिक्स होंगे उसमें क्लासेज हमेशा छोटी होंगी। मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि घंटों के हिसाब से मत पढ़ाई किया करिए, घंटों के हिसाब से लेबर की जाती है। मैंने पहले भी बताया कि जैसे जो लोग ये सोचते हैं कि एक घंटे हमें पढ़ना है या दिन भर में आठ घंटे पढ़ना है, नहीं, आप कंटेंट लेके आइए कि हमें इतना कंटेंट आपको समझाना है। अब वो छत्तीस मिनट में भी समझ जाए, आप तीस मिनट में भी समझ जाए, लेकिन प्रत्येक दिन का एक कोटा होता है कि हमें इतना कंटेंट आपको समझाना है, और उतना कंटेंट अगर आप समझ गए देन फिर कोई दिक्कत नहीं है, फिर इजी है। अब इसके बाद आते हैं इसके परीक्षा वाले प्रश्न। तो अगर आपने इतना अच्छा कंटेंट आज समझ लिया है तो कल मैं आपको परीक्षा वाले प्रश्न हल कराऊंगा। मैं उनकी सीट भी आपको भेज रहा हूं, आज आपको शाम तक सीट मिल जाएगी। तो थोड़ा सा आप कोशिश करिएगा कि आप इन प्रश्नों को एक बार देखकर हल करें, कितना आप बेहतर तरीके से इसको कर पाते हैं, ठीक है। फिर मैं उसी सीट की क्लास अगले दिन लेके उसको आपको सॉल्व करा दूंगा। नॉन वर्बल का कोई भी टॉपिक होगा उसको खत्म होने में दो दो दिन लगेंगे। अभी हम लोगों का जो पाठ्यक्रम था उसमें क्लॉक और कैलेंडर बड़े टॉपिक है। हम लोगों ने छह छह सात सात टॉपिक किए, चैप्टर किए या एपिसोड किए।
मेरा ये उद्देश्य है कि कुछ आपसे छूटे ना और एक बार आप रीजनिंग ऐसी पढ़ें कि कोई भी स्तर का सवाल आ जाए हल हो जाए, या जब हम लोग प्रैक्टिस सेशन मोड में जाएं तो आप बहुत बेहतर महसूस करें, किसी भी परीक्षा का सवाल आपसे निकले ना। बाकी जो अब आगे के टॉपिक हैं, चाहे वो वर्बल के हों चाहे वो नॉन वर्बल के हों, वो टॉपिक दो दो दिन में खत्म होंगे। जैसे कोडिंग डिकोडिंग हो गया, स्टेटमेंट आर्गुमेंट हो गया, स्टेटमेंट कंक्लूजन्स हो गया, कोर्स ऑफ एक्शन हो गया, ये सभी टॉपिक आसान है आपके। बाइनरी लॉजिक हो गया, फिगर काउंटिंग हो गया, ये सभी आसान है, मतलब जल्दी जल्दी खत्म होंगे, दो दो तीन तीन दिन में खत्म होंगे। तो आप लोग इसके लिए बिल्कुल भी परेशान ना हो। तो आज मेरी क्लास में इतना ही, कल मैं आपसे फिर मुलाकात करूंगा। इधर देखो बेटा, एक चीज है कि पेट का एग्जाम, तो पेट के एग्जाम की वजह से बहुत सारे बच्चे पेट की तैयारी भी कर रहे हैं और मुझे भी बहुत समर्पण देना है पेट के एग्जाम में बच्चों को। तो किसी दिन अगर क्लास ना आ पाए तो ना तो बुरा मानेंगे, ना तो ये सोचेंगे कि सर रेगुलर नहीं है, क्योंकि मैं आपके लिए बहुत प्रयास कर रहा हूँ हर लेवल पर। और अगर इतने कठिन समय में इतना प्रयास कर रहा हूं तो जब मैं पेट के बाद खाली हो जाऊंगा तो मैं आप लोगों के लिए बेहतरीन प्रयास करूंगा। मैं दो घंटे एक दिन, एक घंटे लाइव और एक घंटे रिकॉर्डेड आपको क्लास जैसे दे रहा था वैसे देता रहूंगा। यह क्लास मैं इसलिए बंद नहीं कर रहा हूं कि आपकी कंटिन्यूटी बनी रहे, कंटिन्यूटी बहुत जरूरी है। Thank you so much, love you all. आज मेरी तरफ से जय माता दी।